Hello students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम बात करेंगे आपका chemistry सब्जेक्ट का practical का वीडियो। ठीक है, practical आपको किस प्रकार से लिखना है, कैसे लिखना है, उसे हम बताएंगे आपको। अधिकतम आपको पाँच लिखना है। अगर आपके स्कूल में नहीं बताया गया कितना लिखना है तो आप लगभग पाँच लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो में हम chemistry सब्जेक्ट को हम आपको बताएंगे practical कि आपको किस प्रकार से लिखना है, और आपको पढ़ाई के लिए भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम कुछ सब्जेक्ट का बता दिए हैं और आगे के वीडियो में भी हम बता देंगे। ठीक है, तो आप वहाँ से आप अच्छे से कंप्लीट करें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें जिससे कि आपको वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या लिखना है आपको। चलिए, हम आपको जितना बताएंगे आपको उतना ही लिखना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। तो प्रयोग संख्या एक यानी प्रयोग क्रमांक एक आप लिखेंगे। ठीक है, तो चलिए इसमें से क्या-क्या लिखना है आपको। सबसे पहले उद्देश्य लिखना है, तो उद्देश्य देख सकते हैं, उद्देश्य आप लिखेंगे, केवल सिर्फ उद्देश्य में आप इसको लिखेंगे। ठीक है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पास लिखा हुआ है, उद्देश्य हो जाएगा कांच की नली को ऐच्छिक लंबाई के अनुसार काटना। ठीक है, अब उसके लिए आवश्यक उपकरण की जरूरत पड़ेगी, कांच, नली या छड़, मापक फीता, छोटी त्रिकोण त्रिकोणीय रेती और गैस बर्नर, स्पिरिट लैम्प। ठीक है, राइट। अब प्रयोग कैसे किया जाना है उसके, उसके बारे में आपको बताना है, यहाँ पर लिखना है, तो उसे आप लिखेंगे यहाँ से। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पास इसका ये डायग्राम आप बना लीजिए कि कांच की नली पर खरोच लगाना और कांच नली को पकड़ना तथा मोड़ना। ठीक है, अब इतना लिखने के बाद आप सावधानियाँ लिखेंगे। ठीक है, सावधानियाँ लिख देना है आपको इतना कि क्या-क्या सावधानियाँ रखना है। और फिर दूसरा इसी का पॉइंट अगर आप डाल दें तो कांच की नली को मोड़ना। ठीक, इसके लिए आवश्यक सामग्री आपको लिखना है, प्रयोग कैसे किया जाना है उसे आपको लिख लिखना है, और चित्र बना लीजिए आप यहाँ से। ठीक है, इसे आप लिख दीजिए। और इसके बाद आपको सावधानियाँ लिखना है। सावधानियाँ क्या लिखेंगे, मुड़े भाग को ठंडा होने तक स्पर्श नहीं करें। ठीक है, इतना ही आपको इसमें करना है। अब देखिए आपको प्रयोग क्रमांक दो करना है। दो है कम गलनांक वाले ठोस पदार्थ का गलनांक ज्ञात करना है। ठीक है, ये उद्देश्य हो गया आपका। ठीक है, इसके बाद आप लिखेंगे आवश्यक सामग्री लिखेंगे। ठीक है, आवश्यक सामग्री, उपकरण और रासायनिक पदार्थ लिख लीजिए यहाँ से, राइट। अब इसके बाद आप इसका प्रयोग विधि लिख लेंगे यहाँ से। ठीक है, ये पॉइंट वाइज है, और डायग्राम भी बना लीजिए। केश नलिका के सिरे को बंद करना, और फिर इसके बाद ये डायग्राम बनाने के बाद फिर आगे का प्रक्रिया आप लिखें, पॉइंट आप लिखें। फिर उसके बाद यहाँ से सावधानियाँ लिखेंगे आप।
और उसके बाद लास्ट में यहाँ परीक्षण सारणी बना लीजिए, ठीक है। अब अगला तीसरा क्रमांक देख लीजिए और इसका निष्कर्ष आप लिख लीजिए बस, ठीक है। दिए गए पदार्थ का गलनांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड या फिर कितना आएगा, आप ऊपर से अगर लिखेंगे सॉल्व करके तो उसे आपको यहाँ लिखना है, या आप इधर छोड़ भी सकते हैं, ठीक है, अगर आपने प्रयोग नहीं किया है तो। नेक्स्ट देख लीजिए प्रयोग क्रमांक तीन है हाइड्रोक्लोरिक, उद्देश्य लिखेंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल के सांद्र विलयनों से दी गई दी हुई सांद्रता के तनु विलयन तैयार करना है, ठीक है। तो आप इसे उद्देश्य लिखने के बाद फिर आप यहाँ से क्या लिखेंगे, आवश्यक सामग्री लिखना है आपको, ठीक है। यहाँ से ये आवश्यक सामग्री लिखेंगे, फिर आपको प्रयोग किस प्रकार करना है उसे लिखेंगे, इसको लिख लेंगे, ओके। अब इसके बाद आगे सावधानियाँ लिखेंगे आप और प्रेक्षण ऑब्जर्वेशन, और इसके बाद ये निष्कर्ष हो जाएगा, ठीक है। कि निष्कर्ष आप इतना ही लिखेंगे, तनुकरण विधि से वांछित सांद्रण के विलयन सांद्र विलयनों से तैयार किए जा सकते हैं। dear students, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए क्योंकि ये वीडियो आप लोगों की हेल्प के लिए बनाई जा रही है और समय बहुत कम है, सभी को लिखना है, तो इसलिए आप इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी और जो आपका ग्रुप बना है तो उसे में शेयर कर सकते हैं, ठीक है, ओके। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको आगे की वीडियो की जानकारी मिलती रहे। अब आपको यहाँ से प्रयोग क्रमांक यहाँ चार लिखना है, यहाँ यहाँ चार कर दीजिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आप आगे देख सकते हैं उद्देश्य क्या लिखेंगे। उद्देश्य आपको ये लिखना है कि कक्षीय तापमान पर वैद्युत अपघटनी की सांद्रता में परिवर्तन के साथ जिंक जिंक आयन और copper plus ion plus two ion और कॉपर के सेल विभव में परिवर्तन का अध्ययन करना है, ठीक है। ये आपका उद्देश्य हो गया। फिर इसके बाद आपको आवश्यक सामग्री लिखना है, यहाँ से आप आवश्यक सामग्री लिखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से आप इसका प्रयोग विधि लिखेंगे आप, कॉपर सल्फेट के विलयन का विचरण, फिर दूसरे में जिंक सल्फेट के विलयन का विचरण, और फिर सॉल्ट ब्रिज का विचरण, फिर सामान्य वैद्युत रासायनिक सेल को व्यवस्थित करना और ईएमएफ का मापन मापना, ठीक है। इसे आप लिख लेंगे यहाँ तक। इसके बाद ये आप डायग्राम बना लीजिएगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेकर आप सारी चीज़ों को कंप्लीट कर लें, भैया वीडियो को पॉज करके लिख लें आप। फिर सावधानियाँ और इसके बाद ये परीक्षण और निष्कर्ष, गणना करने के बाद आपको निष्कर्ष लिखना है। ठीक है, ये हो गया। अधिकांश आप इतना ही करिए और अगर इससे अधिक आपको करना होगा तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको आगे के पेपर के लिए wish you best of luck, good luck, thank you.